कि आये थे हर बजन को ओटन लगे का पास जब दोजार चौदब मैंने प्रेस कंफिरेंस करके कहा था केजरीवाल जी को विदेशों से फंडिम होती है केजरीवाल जी काला धन लेते हैं केजरीवाल जी को कowalakेजेरीं फंडिंग होती है कोई मानता नहीं था अब چंस्क्रीक कोर्ट ने भी यही बात कही है हाई कोर्ण दितिक के खिलाफ चार के खिलाफ अन्ना अंदोलन हुआ था भ्रस्टाचार के खिलाफ और भ्रस्टाचार के दलदल में ऐसा फस गए इन डिस्टिक कोर्ट से जमानत मिल रही है नहाई कोर्ट से जमानत मिल रही है बाकी मंत्रियों को तो सुप्रिम कोर्ट से भी जमानत नहीं मिल रही है आज म लोगपाल का मिसंडियों के संबंधों की एनाइय की जांच हो जाए तो आपको यह जानकारी मिलेगी, आप भी इस बात को माल लेंगे, कि सत्ता के खातिर वो खालिस्तानियों का भी समर्थन करते हैं, मिसंडियों का भी समर्थन करते हैं, नकसलियों का भी समर्थन करते हैं, अलगावादियों का भी समर्थन करते हैं, मावादियों का भी समर्थन करते हैं. अप अन्ना अंदोलन हुआ था, तो क्या हुआ था? लोकपाल आएगा, लोकायुक्त आएगा, भ्रष्टाचार खतम हो जाएगा. 2015 से भारत में लोकपाल है, आपके राज्य में भी लोकायुक्त आचुका है, और 2015 से भारत के सभी राज्यों में लोकायुक्त है, चलो बाकी राज्य तो छोड़ दीजे, दिल्ली में लोकायुक्त है और पंजाब में भी लोकायुक्त है, दिल्ली का कोई एक बताई जहां प्रश्ट अचार्च खतब होगा और दिल्ली और पंजाब में दोनों जंगां केजरिवाल जी की सरकार है चुक्कि अभी इसकी जांच नहीं हुई है इसलिए शायद आप इस बात को नहीं मानेंगे अभी तक तो आपको इतना ही मान रहे हैं कहां केजरिवाल भ कि बीमारी ठीक नहीं होती एक लोगपाल और बन गया एक लोगहायुत्त और आ गया जोपाल लोगहायुत्त रकिस बन गया है उसपे करोड़ी ऊपए खर्च हो रहा है हमारे आपके tax के पैसे से लेकिन भश्टाच रखति भर कम नहीं हुआ क्यों क्योंकी कानुन नहीं बं क्यूंद मिनिस्ट्री के अधीन में है टांस्पोर्ट डिपार्टमेंट के अधीन में है कभी केज्रिवाल ने पैसा लेना बंद किया ना लेखपालने पैसा लेना चोड़ा है नंडेड साफ उटार छोड़ा है नंघ्रिंता किका tuck लश्युवूने करहाимо貸 पंजाब भी नसे में डूब गया है, पंजाब तो पूर राज्य है, पंजाब में तो बाकादव कानून बना सकते हैं, नसा तसकोरों की प्रपर्टी चप्त करने, नागरीता खतम करने, आजिवान कारावास फांसी देने के लिए, चलो कानून नहीं बना सकते, दिल्ली पू पाही नहीं है, पानी तो उत्राखंट से आता है, गंगनाहर का पानी आता है, तो अल्टीमेटली पानी वहां से खरीद रहे और पानी को फिल्टर करके दिल्ली वालों को दे रहे, तो जो वह भी लागत हो रही है, वह भी टैक्सपेर का पैसा है, केजरी वाल ने क्या किया भाफ फ़श्वाज उठाई घुश पैट्ख्यों को तो उल्टा उनों इन दिली μें बसाया है आफ पंजाब में बड़ी मात्रा में घुस्पैट्ख्यों को बसाया जा रहा है जो रोहिंगा बंगला देशी आरे इनको वो आधारकार बना के दिया जा रहा है रासनकार बना के दिया जा रहा है जो मुख्यमंत्री के नाते वो काम कर सकते थे वो तुन्होंने किया नहीं उन्होंने क्यों टैक्सपेर का पैसा लिया इधर से पैसा लिया उधाल लुटाया अपने अपना नाम कमा लिया केजरिवाल कभी केजरीवाल ने वन नेशन वन इंडावमेंट कोड की बात किया कभी केजरीवाल ने वन नेशन वन इन्टावमेंट कोड की बात किया कभी केजरीवाल ने जो आवेद निरमार दिल्लिम होता जा रहा है या पंजाब में जो आवेद निरमार होता जा रहा है उसके कालाधन के खिलाफ आवाज उठाई हो, कोई एक वीडियो बता दीजे, जहां केजरिवाल ने कहा हो, कि कालाधन बेनामी संपत्ती 100% जबत करने, ब्रश्टाचारियों को आजिवन कारावास भासी देने, और ब्रश्टाचारियों को नागरिक्ता खतम कने एक ले कानून बनन कोई एक वीडियो आगर आपको मिला ता बताना मुझे, तीन बार मुख्यमंति जा चुके हैं, दिल्ली में भी सरकार है, पंजाब में भी सरकार, पंजाब में भी लाखो परिवार बरबाद हो गए हैं नशे के काराद, लाखो बहन बेटियां अपने नसेडी पतियों से प दिल्ली में जहां एक महले में एक सराप का ठेका था, वहां एक महले में तिन तिन शराप का ठेका खुलने का आदेस पारित कर दिया, बबाबा साब अमेटकर तो कहते थी देश की एकता खंडता हो मजबूत करना है, तो equality before law होना चाहिए, equal protection of law होना चाहिए, यानि कानून क इंतर की बात करते हैं, न जनसंख्या ने अंतर की बात करते हैं, न घुस्पैठ ने अंतर की बात करते हैं, न कालाधन ने अंतर की बात करते हैं, न विदेसी चंदा ने अंतर की बात करते हैं, हाँ बस लोगपाल और लोकायूत की पितरी बजाई, और उसके नाम पे सत्ता अधिया लिया सता हथियाने के बाद उसको भी लोग पाल लोग लोग अई उसको भूल गए और अंत में अपना tax reform की बात किया कभी केजरी वाले administrative reform की बात किया केजरी वाल का जो मिसंद्रियों connections है जो पंजाब में खुले आम धर्मांतर हो रहा है जगह जगह चंगाई सभा हो रही है और बीमारी ठीक करने का वादा करके convert किया जा रहा है और सबसे जड़ा convert किया जा रहा है दलितों को पंजाब के जो सिडिल का सन सिडिल ट्राइट है जिस यह हम बेटकर की फोटो लगाते हैं और पंजाब में दलितों का conversion हो रहा है और शांत बैठे हुए लेकिन अब मैं मांग करता हूं कि केजरी व कराल जी और नक्सलियों के बीत में जो संबंध है उसकी एनाये से जाच होनी चाहिए इस पाखंड को भारत की जंता समझ चुकी है युवा समझ चुके है जो नहीं समझ पाए हैं उनको समझाना बहुत मुस्किल है केजरीवाल वास्तों में मानदार है तो मेडिया को बुल के खिलाफ है एलक्षम कमिशन के खिलाफ है और हमने माल लिया कि चलो कोट भी सीवाल खिलाफ है तो भाई आप रतेच्छम की मुर्पार्म साच को आज क्यों अपना नार्को टेस्ट कराओ ना लाइब करा दो जैसे हर चीज आप रस कॉन्स करते हो मीडिया के सामने करते हो एक बार अपना लाइब टेस्ट करो नार्को टेस्ट करा के मीडिया को लाइब करने दो वेन वैपिंग टेस्ट कराओ मीडिया को लाइब करने दो पॉलिग्राफ टेस्ट कराओ मीडिया को लाइब करने दो वो नहीं करना बस केवल और केवल यह कहते रहना कि मैं इमानदा को एक्सपोज करिए इसलिए मैं रिक्विस्ट करता हूं पांच जार फेस्बूक फ्रेंड बनाईए और कड़वा सच लिखना सुरू करिए अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बूक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें